आज हम लोग ब्रेड और एक से बहुती इज़ी और जटपट बनने वाली एक ब्रेक्फस्ट और स्नाक्स की रेसिपी बनाएंगे तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में इस बिल आइकोन को दबाईए जिससे मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगे एक प्लेट पे ले लेंगे दो अंडा देंगे सॉल्टू टेस्ट एक फॉक से हम अंडे को अच्छे से फेट लेंगे देंगे टू टेबल स्पून चॉप धनिया पत्ता वान टेबल स्पून चॉप ग्रीन चीलीस मिक्स कर लेंगे अच्छे से ये रेसिपी बहुत ही इज़़पट बन जाती है इसको आप ब्रेकफर्स्ट और स्नाक्स में कभी भी खा सकते है तवा को गरम करके दे देंगे वान टेबल स्पून ओईल स्प्रीट कर लेंगे अच्छे से फिर एक ब्रेट लेके एक मिक्स्चर पे डीप करेंगे ऐसे और दे देंगे तवा के उपर दूसरा एक ब्रेट लेके भी सेम प्रोसेस में ऐसे डीप कर लेंगे और फिर तवा पे दे देंगे दोनों ब्रेट को एक साथ ऐसे जोड के देना है मतलब दोनों ब्रेट के बीच में गैप नहीं होना चाहिए अभी जितना मिक्सचर बचा है इसके उपर डाल देंगे दोनों ब्रेट के गैप में भी डाल देंगे इससे अगर थोड़ा सा भी गैप रहेगा तो वो इस मिक्सचर से फिल हो जाएगा इसको अभी 2-5 मिनिट के लिए लो फ्लेम पे ऐसे ही छोड देंगे दो मिनिट बाद इसको पलट देंगे पलटना थोड़ा सा मुश्किल है इसलिए दोनों हातों से करें इजी होगा आपके लिए अभी थोड़ा सा प्रेस करके इस साइट को भी लो फ्लेम पे देर से दो मिनिट के लिए फ्राई कर लेंगे देर से दो मिनिट बाद पलट देंगे देखिए इस साइड भी अच्छे से हो गया है तो गैस को ओफ करके नेक्स टेप पे जाएंगे इक प्लेट पे निकाल लेंगे इसको थोड़ा सा मोजरिला चीज नहीं तो प्रसेस चीज ग्रेट कर लेंगे एक प्रेट के उपर ही हम लोग ग्रेट करेंगे दोनों प्रेट के उपर ना करें दे रहे हैं थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर और थोड़ा सा चीली फ्लेक्स बट दोनों ही ऑप्शनल है दूसरे प्रेट को ऐसे फोल्ड करके बंद कर लेंगे और हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे काट कर लेंगे ऐसे आप चाहे तो इसको बिना काट के भी सर्फ कर सकते हैं आप इसको घर में एक बास जरूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स करके बताईए कि कैसी लगी है मेरी ये रेसिपी अगर मेरी ये वीडियो आपको अथी लगी है तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और प्लीज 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 मेरी चानल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के लिए सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद